Welcome back to the U K I C official. मैं dimple kachchhy और आज हम लोग बात करने वाले हैं बीए का chapter number five, that is forms of business organization one का लेक्चर नंबर टू, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं। आगे के लेक्चर में हम लोगों ने सोल प्रोप्राइटरशिप का मीनिंग क्या था और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है वो हम लोगों ने देख लिया था। लेक्चर नंबर टू में हम लोग बात करने वाले हैं कि उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है। अगेन आप लोगों को बता दूँ कि जितने भी कैरेक्टरिस्टिक्स थे हमारे उसमें सारे के सारे पॉइंट्स यहाँ पे रिपीट होंगे, पर आप लोगों को सारे के सारे पॉइंट्स लिखने रहेंगे, ठीक है। हम लोगों को पता है कि सोल प्रोप्राइटरशिप का मीनिंग क्या है, जो अकेला इंसान है वो ही सब कुछ उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा, ठीक है। जो भी एक्टिविटीज़ है वो बिजनेस की वो खुद करेगा और जो भी रिस्क होगा बिजनेस का, अगर फेलियर होगा तो भी उसका रिस्पॉन्सिबल कौन रहेगा, जो बिजनेस का मतलब ऑनर है वही उसका रिस्पॉन्सिबल पर्सन रहेगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते वाले हैं एडवांटेजेस ऑफ सोल प्रोप्राइटरशिप। Again यहाँ पे बहुत सारे रिपीटेशन ऑफ पॉइंट्स है, पर यहाँ पे क्या है, सोल प्रोप्राइटरशिप का बेनिफिट क्या है अगर हम लोग बात करें तो ये बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स है जो हम लोगों ने कैरेक्टरिस्टिक्स में देख लिए थे। सबसे पहला है easy establishment process, less capital, maintenance of secrecy, quick decisions, personal contact, flexibility, less tax burden and less legal restrictions, ठीक है। सारे के सारे पॉइंट्स हैं, हम लोग डिटेल में बात करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में डन लिखना। तो सबसे पहला इजी एस्टैब्लिशमेंट प्रोसेस हम लोगों ने आगे ही देख लिया था कि बहुत ही इजी प्रोसेस है। अगर एक ही इंसान है तो फटाफट से उसका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, कोई भी कॉम्प्लेक्स जो सिचुएशन है उसको फेस नहीं करनी रहेगी, ठीक है। कोई भी ऐसे डिफ़िकल्ट या फिर कोई भी प्रोसेस है जो लॉ की उसको फॉलो नहीं करनी रहेगी। लेस कैपिटल, अकेला ही इंसान है तो उसका लिमिटेड कैपिटल रहेगा, तो वो कैपिटल भी थोड़ा सा ही लाएगा compare to the M N Cs, ठीक है, या फिर joint stock company या फिर co-operative society. यहाँ पे अकेला ही इंसान है तो वो स्पेसिफिक उसकी जो अमाउंट है वही उससे वो स्टार्ट करेगा, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं मेंटेनेंस ऑफ सीक्रेसी। जैसे हम लोगों ने आगे पॉइंट देख लिया था, कोई भी इंसान दूसरा नहीं होगा जिसके साथ उसका वो सीक्रेट शेयर है, तो यहाँ पे जो हमारी ट्रेड सीक्रेट है, हमारा बिजनेस का टॉप सीक्रेट है, वो कहीं पे भी लीक होने के चांसेस बहुत ही कम है, ठीक है। क्विक डिसीजंस अगर हम लोग बात करें तो वो अकेला ही इंसान है, जो भी डिसीजन लेना है वो खुद ही लेगा, किसी के लिए रुकने की ज़रूरत नहीं है, जो भी डिसीजन है वो डिसीजन फर्मली आएगा और क्विक आएगा। उसके बाद हम लोग बात करते हैं पर्सनल कॉन्टैक्ट। अगेन हम लोगों ने पॉइंट देख लिया था, पर्सनल कॉन्टैक्ट मतलब जो इंसान है वो खुद ही अपनी प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर्स को बोलेगा कि भाई ये मेरी प्रोडक्ट है, आप प्लीज़ यूज़ करो, तो उसका कस्टमर के साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट रहेगा compare to the other business. ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी, उसको जो बिजनेस करना है वो कर सकता है, जिस टाइम पे उसको करने का कर सकता है, जब भी उसको स्टार्ट करना है वो कर सकता है। फ्लेक्सिबिलिटी के टर्म्स में अगर हम लोग बात करें तो sole proprietorship is the one firm जो टोटली फ्लेक्सिबल फर्म है। ठीक है, जो इंसान है उसको जो करना है वो कर सकता है अपने हिसाब से। लेस टैक्स बर्डन, अगर हम टैक्स बर्डन की बात करें तो यहाँ पे अकेला इंसान है, कैपिटल भी लिमिटेड रहेगी, उसके लिए उसका जो बेनिफिट रहेगा वो भी लिमिटेड रहेगा। प्रॉफिट की अगर हम लोग बात करें तो वो भी लिमिटेड रहेगा। और यहाँ पे क्या है, अगर इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होगा तो टैक्स बर्डन है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। ठीक है, जो इंसान है उसको ही अपने साइज़ के हिसाब से, अपनी जो कंपनी है उसके हिसाब से उसको टैक्स भरना रहेगा। लेस लीगल रिस्ट्रिक्शंस, अगेन अकेला इंसान है तो बहुत ऐसा फैला हुआ बिजनेस नहीं करेगा, तो यहाँ पे क्या है कि सोल प्रोप्राइटरशिप में बहुत लेस लीगल रिस्ट्रिक्शंस आते हैं। ठीक है, कोई भी अप्रूवल लेने की या किसी के साथ डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उसी के साथ आप लोगों को ये सारे के सारे कोई भी स्क्रीनशॉट लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप ukic online के ऊपर लॉगिन होते हो आप लोगों को ये पेज दिखाता रहेगा। तो जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन रहते हो आपको पैकेज के अंदर एक कोर्स दिखेगा जो कौटिल्य बैच करके हम लोगों ने बनाया है, वो टोटली फ्री है आप लोगों के लिए। फटाफट से ये चैनल को सब्सक्राइब करो, ये कोर्स में जाके सारे के सारे नोट्स को आप गो थ्रू कर लो ताकि एग्ज़ाम में आप लोगों को बहुत अच्छे मार्क्स आ सके। ठीक है, और उसके बाद हम लोग बात करते हैं डिसएडवांटेजेस। एडवांटेजेस तो देख लिया, अब जाते हैं डिसएडवांटेजेस। तो यहाँ पे क्या है, लिमिटेड कैपिटल है, अनलिमिटेड लायबिलिटी। लायबिलिटी में हम लोगों ने देख ही लिया था। ठीक है, लायबिलिटी जो पॉइंट है वो ऐसा पॉइंट है कि सारे के सारे वो पॉइंट में कवर रहेगा। ठीक है, short duration, limited work capacity, possibility of wrong decision and lack of advantages of large scale business. Let's see each one of them in detail. सबसे पहला है लिमिटेड कैपिटल। अकेला इंसान है तो it is quite possible कि वो बहुत सारे अमाउंट नहीं लाएगा अपने बिजनेस में, उसके हिसाब से ही वो अमाउंट लाएगा। इसलिए क्या है कि कैपिटल है वो लिमिटेड रहेगा, अनलिमिटेड नहीं। अनलिमिटेड इन टर्म्स ऑफ कि भाई बहुत बड़ा कैपिटल नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद है अनलिमिटेड लायबिलिटी। अगेन अगर उसने बिजनेस स्टार्ट किया है खुद के पैसों से और बाहर से भी उसने पैसे बोरो किए हैं, जैसे ही वो फर्म डिज़ोल्व होती है या फिर बंद होती है, अगर वो लिए हुए पैसे अगर वो पे नहीं कर पाता है तो उसको क्या करना रहेगा कि अपनी सारी की सारी जो पर्सनल असेट्स वो सेल करके भी उसको ये अमाउंट फुलफिल करनी रहेगी। इसलिए यहाँ पे लायबिलिटी है वो अनलिमिटेड रहती है, ठीक है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो शॉर्ट ड्यूरेशन, बहुत लंबा लंबा हम लोग नहीं सोच सकते, मतलब देख नहीं सकते या फिर चला नहीं सकते। क्यों? कई बार ऐसा होता है कि जो इंसान बिजनेस चला रहा है अनफॉर्चुनेटली उसकी डेथ हो गई, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि उसका कोई नेक्स्ट जो उसका वारिसदार है वो नहीं है। मतलब जो ड्यूरेशन होता है बिजनेस का वो बहुत लॉन्ग नहीं रहता compare to the other business. कई बार क्या होता है कि हाँ, अगर partnership फर्म है तो उसमें ऐसा रहेगा कि एक पार्टनर की डेथ हो जाती है तो दूसरा पार्टनर है वो अपने सारे के सारे जो डिसीजन है वो खुद ले सकता है, या फिर फर्म को कंटिन्यू करना है तो वो कर सकता है। यहाँ पे तो क्या है, एक ही इंसान है तो एक ही इंसान जितना चला सकता है उतना ही चलाएगा, आगे उसको कैरी फॉरवर्ड करने की ज़रूरत नहीं है, या फिर कई बार ऐसा भी होता है कि वो कर नहीं सकता। उसके बाद आता है लिमिटेड वर्क कैपिटल। तो यहाँ पे क्या है, एक ही इंसान है तो वो अपने हिसाब से ही वो कैपिटल लाएगा, बाहर से जितना कैपेसिटी है उतना ही ला सकता है, उससे ज़्यादा वो नहीं ला सकता। यहाँ पे क्या है कि मॉडर्न टाइम्स की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्किल्स और उसके साथ नॉलेज भी ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप लोग सोल प्रोप्राइटरशिप फर्म स्टार्ट करना चाहते हैं या फिर अकेला ही आप कोई अकेला इंसान है जो ऐसा है कि नहीं भाई अपनी फर्म मैं ही रिजेक्ट करूँगा, मैं ही चलाऊँगा, तो उसको बहुत सारी स्किल्स और नॉलेज की ज़रूरत रहती है। क्योंकि कि आजकल के ज़माने में अगर हम लोग बात करें तो बहुत सारी ऐसी कट थ्रोट कंपटीशन है, सब लोग एक दूसरे के ऊपर चढ़ने में ही बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो इसलिए क्या है कि आपको मार्केट में रहने के लिए आपके पास थोड़ी सी एक्स्ट्रा स्किल्स होने की ज़रूरत है, ठीक है। और हम लोग बात करें लास्ट दो पॉइंट्स की, भाई पॉसिबिलिटी ऑफ रॉन्ग डिसीजंस, ठीक है। कई बार क्या होता है कि हाँ, बहुत जोश जोश में उन्होंने खोल तो लिया बिजनेस, पर उसके पास ना इतना एक्सपीरियंस होता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि कई बार उसको जो लॉन्ग विजन चाहिए वो उसके पास नहीं हो सकता। तो यहाँ पे क्या है कि कई बार ऐसा होता है कि जो डिसीजन लिया है वो गलत भी हो सकता है, तो उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद ही रहेगा, किसी को वो ब्लेम नहीं कर सकता, ठीक है। और लास्ट हम लोग बात करते हैं कि lack of advantages of large scale business. यहाँ पे अकेला ही इंसान है तो लिमिटेड कैपिटल रहेगा, तो यहाँ पे तो it's quite impossible कि वो लार्ज स्केल में अपना बिजनेस स्टार्ट करे। अगर वो स्टार्ट करना चाहता है तो उसको किसी पार्टनर की ज़रूरत पड़ेगी, पार्टनर की जैसे ही ज़रूरत पड़ती है तो वो अलग से कैपिटल की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो यहाँ पे आप लोगों के सारे के सारे जो डिसएडवांटेजेस है वो ख़त्म होते हैं। उसी के साथ आप लोगों का लेक्चर नंबर टू भी ख़त्म होता है। मिलते हैं हम लोग lecture number three of chapter number five. Till then, bye bye.
क्या बोल रहे हो? बच्चे यूट्यूब के वीडियो देखने से अच्छा इंस्टाग्राम पे जाते हैं फ्रेश होने के लिए, और तब भी, भी मुझे फॉलो नहीं करते।
ये सच है। जल्दी से जाओ इंस्टाग्राम पे, फ्रेश ही होना हो तो कंटेंट को एजुकेशन और एंटरटेनमेंट दोनों को साथ में देखो और फॉलो करो मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर।